इस लेक्शर के अंदर हम सीखने वाले हैं Prompt Engineering. Prompt Engineering क्यों और किस विड़ा से ज़रूरी है, इसके बारे में पहले बात करते हैं. आपने ChatGPT चलाया होगा, and there are many people जो ChatGPT को यूज़ कर रहे हैं. ChatGPT एक Large Language Model है, आप इसके साथ जब बातें करते हैं, you can ask anything in the world on ChatGPT. पहले इबने बतूता जैसे जितने भी लोग थे, वो दुनिया में ट्रैवल करते थे, and they were telling people के किस तरीके से दुनिया चल रही है. आज के दोर में सारी की सारी दुनिया की जितनी भी अपडेट्स हैं, आपके एक क्लिक के उपर बढ़ी हुई हैं. आप किसी चीज की रिपोर्ट लेने से लेके, सीखने तक, डिवैलप करने तक, नई इमेज क्रियेट करने तक, आप हर एक काम घर बेठे अपने PC पे कर सकते हैं. और ये काम हो रहा है AI की बदौलत. अब AI के साथ गुफटगू करने के लिए हमें पहले कोडिंग करना पड़ती थी, ट्रडिशनल चैलेंजिस को देखते हुए, और पिछले दोर के अंदर कुछ जो हमारे साइंटिस्त थे, खासतोर पे IT, इंजिनियर्स या कंप्यूटर साइंटिस्त, वो कोडिंग किया करत अगर आपको सिरफ एक अपना सवाल पूछना आता है, तो that is enough these days, और लार्ज लेंगुज मॉडल क्या करें, वो basically आपके सवाल की बेस पे आपको जवाब दे रहे हैं, और अगर आप सवाल अच्छा पूछने हैं, तो आपको जवाब भी अच्छा मिर रहे हैं, और अगर सवाल अच्छा नहीं पूछ रहे हैं, तो आपको जवाब भी अच्छा नहीं मिर रहा, so based on those things, nowadays, सवाल पूछना अगर आपको आता है, जवाब आपको LLM, यानि के Large Language Model चुटकियों में दे देगा, जितना अच्छा सवाल पूछेंगे, उतना अच्छा जवाब मिलेगा, जितना खराब आप सवाल पूछेंगे, उतना खराब आपको जवाब मिलेगा, इसी वज़ा से, आज के लेक्छर के उपर, हम जो गुफ्तुगू करने वाले हैं, वो है Prompt Engineering की, कि Prompt यानि कि सवाल पूछने का तरीका कार क्या होना चाहिए, कौन-कौन से Steps होने चाहिए, और आज कल दुनिया में Prompt Engineers की जरूरत क्यों पढ़ रही है, किस तरीके से आप Prompt को यूज कर सकते हैं, how can you utilize the power of chat GPT, Google Bard, या जितने भी आपके large language model के tools हैं, आप उनको किस तरीके से देख सकते हैं, So, let's jump into our slides, और hopefully आपको यह slides नजर आ रही होंगी यहां पर, अब अगर आप गहुआ करें, तो इस slide का main topic क्या है, Prompt Engineering, Prompt Engineering क्या होती है, अगर इसके बारे में हम देखें, तो हमारे पास, यहां पर, Prompt Engineering is a relatively new discipline for developing and optimizing prompts to efficiently use large language models for a wide variety of applications and research topics, ठीक है? वही चीज़ के यह machine learning यह AI के अंदर एक नया discipline है, बहुत recently आया है, जैसे ChatGPT आया है, उसके फॉरण बाद लोगों को सवाल पूछना, सिखाना, एक Prompt Engineering के फिल्ड के अंदर आ गया, अब Prompt Engineering क्या है, मेरे जैसा बंदा जो पहले code करके कोई काम करवाता था, या Google पर सर्च करता था, या Stack Overflow पर सर्च करता था, nowadays I can use ChatGPT, GitHub, CoPilot, या some other things to know my answers या कोई भी errors जो है, अब वो तरीका कार कैसे एक Software, एक Large Language Model मेरी जुबान को समझ रहा है, अगर मैं अर्दू में पूछ रहा हूँ, अर्दू में आंसर दे रहा है, अगर मैं हिंदी में पूछ रहा हूँ, हिंदी में आंसर दे रहा है, अगर मैं पंजाबी में पूछ रहा हूँ, मुझे पंज चलती है कि आप prompt इस्तमाल करते हैं और जो लोग software बना रहे होते हैं वो prompt engineering की base पर अपने सारे के सारे model को create करते हैं अब इसके ऊपर आपको basically क्या करना पड़ता है research topic कोई भी हो कोई wide variety of data हो whatever you want to do you have to create a prompt. prompt क्या होता है इस set of instruction होता है basically जो आप एक large language model को देते हैं कोई भी काम करवाने के लिए set of instruction कैसे मिसाल के तोर पे मैं आप से पूछता हूँ what is the capital of Pakistan आपको फोरण पता चल जागा Islamabad और ये तरीका कार अगर आप directly large language model से पूछे हैं तो आप उससे सवाल पूछ रहे हैं ठीक है वो जैसे होते हैं ना इशारों पर खड़े होते हैं अल्ला के नाम पर एक रुपे वाला तो दोर गया बाइदावे अल्ला के नाम पर दे ही कहते हैं तो वो जो बात करें वो सवाल करें आप यही समझ लें कि prompt एक ऐसी technique है कि आप large language model से कोई जवाब मांग रहे हैं अल्ला क के सारा दोर यहां पर prompt engineering के अंदर बहुत पीछे रह जाते हैं क्योंकि now is the way to know about के prompt कैसे design करना है और उसी के अंदर prompt engineering के skills आती हैं which help to better understand the capabilities and limitations of large language models. अब large language model कौन कौन से है, chat GPT हो गया, GPT-4 हो गया, Bing AI हो गया, जिसके अंदर chat GPT है, Microsoft का co-pilot हो गया, GitHub co-pilot हो गया, आपके पास cloud anthropica आ गया, आपके पास Google का bard job Gemini के लाता है वो आ गया, सोरा एक model है जो recently launch हुए है, इस तरहां का mid journey है, there are many other things जहां पे आप image create करते हैं, data बना prompt engineering is a crucial technique, क्या होती है, use in the field of artificial intelligence, obviously हम AI को देख रहे हैं, तो यह AI के अंदर use होती है, which effectively communicate with AI models, अब जितने भी AI models है, large language models जिनके हम बात कर रहे हैं, जो text के उपर train किये गए हैं, उनको अच्छे तरीके से use करने के लिए, we use these kind of prompts to communicate with them, मिसाल के तोर पे, मुझे पंजाबी आती है, English आती है, so German भी थोड़ी बहुत आती है, थोड़ी बहुत Italian भी आती है, if you want to communicate with me, you need to know के मुझे कौन सी जुबान आती है, and how you can communicate with me, ठीक है, अगर इसी तरीके से आपने machine learning के model, यानि के AI के models के साथ बात करनी है, जो large language model जिनकी में बात कर रहा हूं, which are kind of a model, जो बहुत ज्यादा data के ऊपर, language के data के ऊपर train है, तो आपको उसका prompt सीखना होगा, कि मैं इसे कैसे पूछू, it involves crafting, inputs or prompts, craft एक होता है, बनाना, एक होता है making, एक होता है crafting, crafting हमेशा ज्यादा skills लेती है, तो आपने अपना prompt craft करना होता है, उसे बनाना होता है, जो AI model को guide करता है, कि क्या कर one है, so हमने craft करना अपना prompt, to that guide AI models, especially in natural language processing and generative task, ठीक है, जो हम generative AI परने हैं, उसके अंदर भी से use किया जाते है, to produce desired outputs, this method is pivotal for leveraging the capabilities of AI models, to understand instructions, generate text, answer questions and more making it essential skills in the AI practitioner's tool kit, आप कोई भी काम ले सकते हैं, जनरेटी वे एक और जो भी काम है, text generate करना, image generate करना, video generate करना, data generate करना, model के बारे में पूछना, आप ये भी data से पूछ सकते हैं, कि मेरा कौन सा statistical analysis लगना है, you can ask any kind of question to those large language models, specifically text के related, अगर वो model text का है, अब ये हमें सीखना क्यों जरूरी है, या आप एक machine learning engineer बनने जा रहे हैं, या आप AI के practitioner बनने जा रहे हैं, तो AI को समझने के लिए, अगर आपको prompting ही सही सही नहीं आती, मिसाल के तोर पे, आप भी ऐसे पूछ रहे हैं prompt को, I want to make an app, please let me know how to do it, तो same बो ही 5 वी class का बच्चा पूछ रहा है, तो आप में और उसमे help guide, you should know, या जो भी आपके पास skill set है, किस तरीके से आप prompt generate कर सकते हैं, और आपका prompt किस तरीके से craft होगा, मैं एक मिसाल देता हूँ उसकी छोटी सी, आप अगर कोई, for example, कोई handy crafts करीदने जाते हैं, एक simple सी कटोरी जो है, जो मट्टी का बरतन है, वो आपको बहुत सस्ता मिल जाएगा, but on the other side, एक ऐसा वो ही कटोरी जिसके उपर different किसम की artistic pool बने हुए हैं, paints बनी हुई हैं, और उसके उपर अच्छी खासी मेहनत हुई है, तो दोनों की value में फरक होगा, अगर ये 5 रुपे या 10 रुपे या 500 रुपे की मिल रही है, this should be around 5,000, 10,000, 15,000, so you need to be careful when you're crafting the prompt, और ये craft करना prompt को, और prompt को समझना, और prompting के उपर काम करना, is one of the biggest job industries these days, कैसे इसके बारे में हम बात करेंगे, but before that, key points हमारे पास क्या है, crafting inputs to guide AI model towards desired outputs, ठीक है, जो हमें चाहिए उसको लेने के लिए, हम कोई भी input, यानि के हम अपना sentence जो create करते हैं, उसको बोलते हैं, prompting, and then this enhance models interaction, crucial for NLP and generative tasks, ठीक है, क्योंकि जब हमने model के साथ बात करनी, then we should know किस तरीके से model के साथ बात करनी है हमने, अब evolution क्या है, prompt engineering की और किस तरीके से हमारे पास आई, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, before that, prompting, we were using some kind of rule-based system, जिसके अंदर हम limited थे by manual coding and lack of scalability, मिसाल के तोर प आपको 2020 से पहले तो prompting उस वकत नहीं थी, जब chat GPDI तो prompting भी आगी, तो हम क्या करते थे, हम हर चीज को code करने बैठते थे, मिसाल के दोर पे, अगर मैंने एक अपने data visualization करवानी है, then I had to learn coding, python मुझे आना चाहिए था, visualization का पता होना चाहिए था, then I can find some kind of manual, और वहां से मुझ coding की technique साती थी, but nowadays आप एक prompt लिखते है, code आपको खुद बखुद आ जाता है, ठीक है, तो evolution जो है basically, वहां से जो self-coding आपकी conditions होती थी, अब आप directly अपनी plain language के अंदर पूछ सकते हैं, पहले आपको code करना पड़ता था, किसी चीज को conditions लगानी पड़ती थी, अब आप plain पू पाऊंगा as compared to the previous days, और यही flexibility और आपके पास जो extensive data and feature engineering है, वो जो काम machine learning के अंदर आप पहले दिनों में या महीनों में करते थे, now you can do the same task in one day, two days or three days, if you know how to craft your prompts, ठीक है, और आज हम इसको इन्शालाब प्रेक्टिस में भी लेके आएंगे, उससे पहले, हमारे पास evolution ऐसे है पहले coding करते थे, फिर coding के सवाल जबाब ढूड़ते थे, फिर machine learning के अंदर हमारे पास flexibility आगी है, now we have large language models on our side, अब large language models क्या है, यह basically train होते हैं उन्हें vast text corpora, यानि कि इतना बड़ा data होता है, billions of आप कह सकते हैं कि pages के उपर यह data train हुआ होता है model, and then this is capable of understanding and generating human-like text, ठीक है, ला creative AI, या large language model जो भी हम use करते हैं, और obviously यह large language model में सबसे जो इस वकट top notch पे है, वो है जनावे वाला आपका chat GPT, या GPT, Generative Pre-trained Transformers, ठीक है, अब importance of prompt engineering क्या है, this is essential for directing large language model, यह जो models है, अब यह train तो हो गए है, billions of pages के उपर, यह data के उपर, even some of them are trained on trillions of parameters, अगर यह train हो चुके है, अब इनको अच्छे तरीके से use करने के लिए, आपको इनकी जुबान में बात करनी होगी, so essential है, यह directing LLMs to achieve desired outcome, marking a significant shift in how we can interact with AI systems, अब हमने जब AI system के साथ interact करना है, और हमें prompt का नहीं पता होगा, then how can we do that, ठीक है, so हमें यह सारी की सारी चीज़ें कैसे पता चलेंगी, अगर ह हम इसकी prompting की basic को जानते होंगे, अब इसी से हमें next step पे चलना है, which is prompt engineering in one liner, अगर मैं बोलू, तो prompt engineering basically है क्या, सारी चीज़ों को समझते हुए, हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं, कि prompt engineering represents the confluence of decades of AI evolution, अगर आप समझ रहे हैं कि आज ही prompt engineering आ गये है, तो आप खलत समझ रहे है, because ये evolution हुई है AI की machine learning की neural networks की base पे आज तक में, तो पिछले कई दहाईयों से ये काम चल रहे है, but now we have a refined form of prompt engineering, this embodying the transition from rigid rule-based system to flexible data-driven and highly capable AI models, तो ये हम जो rule-based system पहले चलाते थे, यानि कि हम देखते थे, different coding के techniques यूज करके, किस तरीके से हम data को different किसम की models में train करते थे, and then we had to hard code everything, अब वो ही चीज हम क्या कर सकते हैं, large language model के थ्रू यूज कर सकते हैं, अब होता क्या है, understanding and mastering prompt engineering is crucial for harnessing the full potential of modern AI, अगर आपको prompt engineering आती है, तो आप modern AI का full potential grab कर सकते हैं, full potential से मुराद, उन में जो भी advanced चीजें हैं, आप उसको उसकी, क्या हो से बोलते हैं, इंतहा तक यूज कर सकते हैं, particularly in the realm of natural language understanding and generation, so that's how you can actually generate and new text and then find out कि prompt engineering किस तरीके से हमें help out करती है, I know कि there are many things out there, जो prompt engineering के अंदर बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन basically समझाना के हमारे पास large language model क्या होते हैं, prompt engineering क्या होती है, ये एक refined task है for you guys, क्यों, क्योंकि हम 6 मां का जो course करे हैं, जिसका description के अंदर link दिया हुए, website का भी link दिया है, जहां पर totally free में ये course पढ़ा हुए, उसके step by step guide से, आपने देखा, हमने बिलकुल data से start किया, stats से आगे ग चीजों को reverse engineer करके सीखें, यानि के जो code हम लिखते थे हमारे पास output आती थी, now we can ask chat GPT और some other large language model के वो कैसे काम करती है, but before that, large language model होते क्या हैं और उनकी capabilities क्या हैं, इस पर थोड़ी सी नजर दोडाते हैं, so हम large language model को कैसे understand कर सकते हैं, जैसे मैंने पहले बताया आपको के large language model ह होते क्या हैं, large language models are trained on the vast text corpora, capable of understanding and generating human-like text, ठीक है, human-like text, text जो generate करते हैं, उसे बोलते हैं, large language model, अब होता क्या है, large language model क्या करते हैं, learn करते हैं, to predict the probability of a sequence of words, enabling text generation, आपको याद होगा वो lecture जिसके अंदर LSTM, RNN और बाकी models को हमने NLP के टास्क के लिए use किया था, अब अगर मैं एक sentence बोलता हूँ, that this is a six month course on Codenix platform, ये एक sentence है, अगर मैं इसको तोड मरोड के आपके सामने पेश करूँ, जैसे, six month course Codenix on this is platform, तो मैंने ये तोड दिया सारा sentence, अब large language model क्या करते हैं, ये टूटे हुए sentence की, को जो मैंने पहले बताया था, this is a six month course on Codenix platform, तो उस sequence को याद आप बाद में बेशक तोड मरोड के भी words दे दे, they can generate the same sequence, जो मैंने पहले बताई थी, या इनी words की base पे, वो नई sequence पे generate कर सकते हैं, they know all the rules of punctuation, they know all the rules of where you have to put a question mark, tenses or whatever you have to do, they can write formally, they can write informally, या जो भी हमारा text, जो horizontal communication के अंदर आता है, they can generate new text, because this is a part of generative AI as well, तो यह सारा काम large language model करते हैं, और obviously इसके पीछे जो भी neural network की या transformers की, जो भी हमारे पास techniques use होती हैं, इनको हम बाद में देखेंगे, but for now we have to understand यह होते हैं, तो हमें पता लग ग गया कि large language model, learn to predict the probability of a sequence of words enabling text generation, ठीक है, training involves adjusting billions of parameters to capture linguistic patterns, ठीक है, अब इसकी क्या मिसाल है, कि linguistic patterns को समझने के लिए, इनको कैसे पता चल गया, कि इसने पहले आने, इसने बाद में आने, फिर course का नाम आने, फिर platform का नाम आने, because they have been trained on billions of parameters, यानि के आप कह सकते हैं, billions of pages of books, अब यह भी कह सकते हैं, चले millions भी समझ लें, this is more than enough to train a large language model, अब जैसे आपने इसे train कर लिया, अब इसमें और कौन-कौन सी खासियत होती हैं, इनका architecture, primarily यह transformers होते हैं, allowing efficient processing of sequential data, transformers के हैं, generative AI के अंदर मैंने recently आपको पढ़ाया, variational auto encoders बगारा पढ़ाया हैं, transformers के बारे में भी हमने discuss किया था, transformers basically, आप कह सकते हैं, generative AI के अंदर different किसम के models हैं, which we are going to learn after today's lecture, फिर इनके पास training data होता है, जैसे मैंने बताया है कि इतने बड़े data पर यह train हुए है, फिर यह इनका learning process होता है, because they use unsupervised learning, leveraging patterns in data without explicit labels, यह unsupervised learning पर train होते हैं, you don't tell कि यह वाला, जो sentence है, इसकी sequence यह है, second की यह, third की है, यह automatically learn करते हैं from data, मिसाल के तोर पे, मैंने एक data दे दिया, which is written in very good format, यह क्या करेंगे, जहां जहां पे this आया है, वहां वहां से वो learn करेंगे, कि this ने पहले आना है, बाद में आना है, जहां जहां पे इस आया, वह उसी से learn करेंगे, so they learn on vast majority of data, and then they predict this similar kind of output, या new output, यह होते हैं, large language model, अब हमारे पास capability of large language models में और कौन से चीज़ है, large language models, यानि के LLMs, can adapt to various styles and formats, mimicking human-like writing, आप एक ही sentence को multiple types के अंदर आप लिख सकते हैं, और इसकी example, large language model की मैं आपको करके भी दिखाऊंगा आज इसी lecture के end पे, कि आप एक ही sentence को तोर मडोर के कई हिस्सों के versions बना सकते हैं, and we are going to practice one thing today, कि आपने अपनी notebook के titles कैसे बनाने हैं, and you will see कि आप information देंगे, and at the end, you will have very nice refined titles, क्यों, क्योंकि ये large language models हैं, which are working on a big data, ठीक है, and they can also understand context and can provide relevant information or responses, ठीक है, so ये relevant information भी देते हैं, context को भी याद रखते हैं, and they can do a lot of other things, obviously, अगर ये बहुत अच्छे हैं, तो इनकी कुछ खामियां भी हैं, और खामियां हम सबसे पहले सामने रखेंगे, because we need to learn कि कौन कौन से इनकी खामियां, तो जैसे मैंने पहले कहा कि prompt engineering के अंदर, for example, crafting precise prompts mitigates limitations, इनकी इतनी ज्यादा खामियां हैं, कि अगर आपका prompt अच्छा नहीं बना होगा, तो ये अपनी मर्जी से answer देंगे, आप जितना अच्छा इनसे काम लेना चाहते हैं, उतना अच्छा इनको guide करेंगे, जैसे मैंने कल भी बताया था, diffusion models के अंदर भी अगर आप guided diffusion models use करना चाहते हैं, तो अगर आपका बहुत ही आला किसम का prompt लिखा होगा न, तो अगर आपका बहुत ही आला किसम का prompt लिखा होगा न, अगर आप अच्छे वाला prompt नहीं लिखेंगे, आपके पास काफी limitations हैं की. Directing LLMs to generate more accurate, relevant and unbiased content. अगर आप prompt बहुत ही गंदे वाला लिखेंगे, then they can provide you false kind of information, क्योंकि हमारे पास large language model की information के resources मुझूद नहीं होते, but still people are working on the resources content of large language model, we will see that. So, prompt अगर अच्छा नहीं बना, तो इनकी limitation क्या है, यह आपको अच्छा relevant and accurate answer नहीं देंगे, फिर strategic use के अंदर, combining human oversights with smart prompt design, enhances LLM utility while managing ethical consideration. अगर आप कोई भी काम करवा रहें ना large language model से, और आपको पता है कि जनाबे वाला हमने ethical consideration को mind में रखना है, मैं यह नहीं पूछना चाहूंगा, कि दुनिया में बात तो नहीं करना चाहता, but just to give you an example, आपको मैं समझा रहा हूं आपने यह example नहीं देनी, आप अगर racist हो जाएं, और आप model से पूछें कि जनाबे वाला दुनिया में black color के कितने लोग है, या पाकिस्तान चे मेले लोग किने, या आप यह पूछें कि हमारे शहर के अंदर छोटे कादवाले या बड़े लंबे कादवाले कितने हैं, मोटे कितने हैं, पतले कितने हैं, तो यह ethics से हटके चीज हो जाती है, या आप यह पूछने लग जाएं कि फलाँ बंदे की date of birth क्या है, तो based on those things, अगर आपको पता है कि ethical consideration आपके mindset के अंदर मौझूद हैं, based on those ethical consideration जिसको human oversight बोलते हैं, और आप large language model को use कर रहे हैं, then you can make it more accurate. अगर large language model को गलत चीज़ आपको दे भी देता है, you can actually train them. क्यों? क्योंकि वहां पे different किसम के buttons आ रहे होते हैं, कि like कर दे, share कर दे, subscribe कर दे, तो मैं बोल रहा हूं, लेकिन like और unlike का वहां पे button आ रहा होता है, which you can use that. By the way, अगर अभी तक आपने like नहीं किया, तो please do a favor, like this live stream or this lecture and subscribe us. अब हम देखते हैं जनाब, the intersection of LLM's capabilities with their limitation underscores the importance of prompt engineering. ठीक है? अगर आप prompt engineering को सीखना चाहते हैं, तो अगर आप, in other words, अगर मैं ये कहूं कि अगर आप limitations of large language models हैं, उनको overcome करना चाहते हैं, then you have to learn, कि आप prompt engineering किस तरीके से, अच्छे तरीके से सीख सकते हैं. इसकी अगर मिसाल में ये देता हूं कि अगर तानू चंगे तरीके ना, prompt engineering आंदी है ना, then you can use the full potential of large language models. If you don't know how to use prompt engineers or how to craft your prompts, you cannot use large language model in a nice way. ठीक है? मतलब ये कि large language model की full potential पे use करने के लिए अपको prompt बनाना चाहिए. By understanding both, practitioners can more effectively leverage LLMs for a wide range of applications from creating, writing, creative writing to complex problem solving while navigating their constraints. मिसाल के तोर पे आप कुछ भी करवा सकते हैं. अब हमारे पास, यहां तक तो आपको समझ आगे कि हमारे पास कितने किसम के large language model होते हैं और कितने किसम के हमारे पास जो चीज़ी हैं, limitations है, capabilities in large language model की prompt क्यों जरूरी है, question बनाना क्यों जरूरी है और यह सब क्यों जरूरी है हमारे लिए इस पे बात करते करते एक point मैं highlight कर दूँ कि question बनाने से भी पहले अगर आप यह समझ लें कि कौन-कौन सी चीज़ें जरूरी हैं जब आप एक model के अंदर large language model को जब train कर रहे होते हैं उससे communicate करने के लिए मिसाल देता हूँ, English बोलने से पहले जब आप present tense, past tense, future tense, vocabulary और इन सारी चीज़ों पर punctuation, adjective, pronoun, noun इन चीज़ों पर focus करते हैं अगर आप इन चीज़ों पर focus नहीं करते हैं और आपके गलती के chances जाते हैं मिसाल देता हूँ, अगर आपको यह नहीं पता होगा कि जब did को use करना है तो second form या third form of verb नहीं use होनी then you will always make some kind of mistakes ठीक है, मिसाल देता हूँ, क्या यह पैसे तुमने भेजे थे, और मैं आगे से कहूँ, नहीं, I did not send this money तो first verb की form आईगी, क्योंके मैंने सीखा हुआ है, क्योंके हमने English सेखी हुई है similar way में, अगर large language model की basic structure नहीं आपको पता होगी, prompt बनाने में आपको problem होगी ठीक है, इसे के साथ मैं अगले lecture में भी आपको बताने लगा हूँ, कि types of prompt engineering क्या होती है और कितनी किसम के prompts होते हैं, and which of the prompts we have to work on to get the full potential of prompt engineering पता आपको भी होगा, लेकिन नम होगा नहीं बता होगा, that's what we are going to learn now